तो हेलो डियाश्योंट्स और फ्रेंट्स आज किस वर्टिज में बात करने वाले हैं जवलपूर एक्ट एप्रेंटिस 23 रिक्विट्मेंट के बारे में आपको बता दे कि जवलपूर के रिकार्डिंग रेल्वे ने नए अप्रेंटिस की भरती को जारी किया है तो इस वर्टिज में जानेंगे कि इस अप्रेंटिस के डिकारिंग आपके सैथली कितनी होगी एपरेंटिस के फायते क्या होंगे age limit क्या रखा गया education qualification क्या है मिल्कुल merit based यहाँ पर होने वाला है selection कोई जानमेंशन नहीं होगा और selection जो होगा वो merit किस परकार से बनेगा तमाम जनकार यहां पर देंगे तो वीडियो पर बने रहीगा complete वीडियो को बाच कीजिएगा तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की और जानते हैं इसके बारे में complete information को सब दोस्तों बाइस से यह भी appeal रहेगा कि वीडियो अच्छा लगेगा informative लगेगा तो वीडियो को like and subscribe जोर कीजिएगा यह दिस से आपको फैदा होता है तो please दोस्तों चैनल को subscribe कीजिएगा दोस्तों में ज़रूर share कीजिएगा इस वीडियो को ताकि उने भी इसके बारे में कलकता कोटा डीवीजन डड Awakएसटक्रों यहाँ अब सकते हैं आगे बढत करते हैं आपकी आपके आपात कि आपका जो आzkा जायगा उसको समझ लडेगा और सबसे पहले को को दहां marine क्या थोएओ वह आपके 136 रुपया कम से कम आपका क्या सकते हैं कि जनरेल वाले के लिए रहेगा और स्टीए वाले के लिए 36 रुपया आपको फीज देना होगा इसका आप जो एज लिमिट है वह मीनिमम अठारा और मैक्समा आपका 24 येर का एज लिमिट आप यहां पे लेकर चल सकते हैं इसके रिगारिंग जो एजुकेशन क्या गया है आपका सिंपली क्लास्टेंथ पास होना चाहिए और आपके पास आईटीए का सर्टिफिकेट होना चाहिए जो भी रेलिवेंट ट्रेड के रिगारिंग आप फॉम को भर रहे हैं उसमें यानि कहना है मतलब अगर आप करप क्लास्टेंथ और साथी साथ आपके जो आईटीए के मार्क्स होंगे उसके बेसिस पर क्या होगा आपका यहां पर सेलेक्शन किया जाएगा और इन दोनों के मार्क्स का एवरेज निकालके क्या होगा आपका यहां पर सेलेक्शन मेरिट बनाया जाएगा ठीक है और इस मेर 10 पर निकल ला है किसी स्टृट्ट का निकल ला है तो जिनका ज्यादा होगा उनका चांसे स्राइगा पस इतना ही होगा ठीक है जो अलग प्रकार के शाहने कि तरहने हैं तो यहां यह जो आपके कह सकते हैं कि अपका इसमें आपका स्टैप्राइबंड मिलता है कोई साल्डी मिलती है मैं ही मिलते है इसका नाम साल्डी ही मिलता है गता हुर्त होता है बात करते हैने के बाराEs नहीं दिया जाएगा वह आपको अपने पैसे पर फूडिंग लॉजिंग का विवस्था करना पड़ेगा ठीक है आगे बात करते हैं कि जो आपके फूडिंग लॉजिंग अगर आपको नहीं मिलेगा और तो इसके हमें अपरेंटिस करने के फायदे क्या होंगे फायदा को ज सारे डिविजन के रिगारिंग अलगला कार के वेकंसी दिये गहा है जैसे माल लेते हैं यह आपका डिजिटल फोटोग्राफर का वेकंसी है जिसमें की यह डिजिटल फोटोग्राफर का जो आपका रिक्यूटमेंट है इसमें तीन डिवीजन में है जैसे कि JPV डिविजन क कोटा के इसी प्रेड्र कर सकते हैं कि किस new is momento झाके फालबē में श्कूंसी और कौना लिया है और श्क्ता डिविस को वरसकते इसका इनुसा ऐसे हो जब यहीं加नरक्षारा ऩकर पाइसेयर ह को जारी करती है तो इसमें यहींड योई ऐन से गांव है आपके National Council से ठीक है उनको क्या मिलती है 20% का यहां पर Reservation दिया जाता है गुरूप D के एगानवेशन में रेलवे के ठीक है यह आपको वहाँ पर फायदा होता है यदि आप इसे अपरेंटिस किये रहेंगे रेलवे गुरूप D की वेकेंसी को निकालेगी अब कुछ समय बाद ही आपका इडेलवे का वेकेंसी आने वाला है तो अगर गुरूप D की वेकेंसी को निकालती है तो इसमें आपको 20% वहाँ पर विसन दिया जागा तो यह इसके फायदे होंगे और सभी तवम्यान करी जो कि हमने आप आपको बताना था वो हम यहाँ पर दे दिया है और यदि कोई डाउट होगा तो आप हमसे कमेंट बाक्स में लिकर यहाँ से पूछ सकते हैं ठीक है तो चलिए रखते हैं स्वीडियो